तो दोस्तों आज है सात जून 2022 और आज मैं लेके आऊँ आपके लिए khoobsurat ltd का कंप्लीट शेयर एनालाइज। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें पंकज जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आप भी इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। यह वीडियो आपके लिए भी बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को, और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट आपको एक नज़र दिखा देता हूँ। तो ये है इस कंपनी का मार्च 2022 का फ्रेश क्वार्टरली रिजल्ट। अगर आप रेवेन्यू पे देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू पे कंपनी को प्रॉफिट हुआ है इस साल में बासठ परसेंट का, ठीक है। लेकिन अगर नेट इनकम देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो नेट इनकम साढ़े चार हज़ार परसेंट से भी ज़्यादा कंपनी लॉस खा चुका है इस साल में। नेट प्रॉफिट मार्जिन में दोस्तों तीन हज़ार परसेंट के आसपास कंपनी का लॉस हुआ है इस साल में। और यहाँ पे ऑपरेटिंग इनकम में I think technical issue दिखा रहा है, यहाँ पे दस हज़ार परसेंट का लॉस दिखा रहा है कंपनी को इस साल में। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी ने कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे लगभग 92% से भी ज़्यादा लॉस खाया है इस साल में। तो ये थी मार्च 2022 का क्वार्टरली रिजल्ट। मेरे पास इस कंपनी का नंबर्स भी है। तो चलिए सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को समझते हैं। तो मैं लेके चलता हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पे, जहाँ पे दोस्तों इस कंपनी का नंबर्स पर भी हम एक नज़र डालेंगे। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्क्रीनर डॉट इन पे। शॉर्टकट में बता दूँ, ये कंपनी जो है ये टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज पे काम करता है, ठीक है। इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप आप यहाँ पे देख सकते हो थर्टी वन पॉइंट फोर करोड़ का मार्केट कैप है इस वक्त कंपनी का। करंट शेयर प्राइस दो रुपया छत्तीस पैसे पे आ चुका है। कुछ दिन पहले हाईएस्ट बनाया था लगभग पाँच रुपये के आसपास। और अगर लोएस्ट प्राइस देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा उन्नीस पैसा। दोस्तों प्राइस अर्निंग रेशियो के मुताबिक अभी भी इस कंपनी का वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा महंगा है, तो महंगे वैल्यूएशन में निवेश करना बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है। और ख़ासकर ये पेनी स्टॉक्स है, ठीक है। तो पेनी स्टॉक्स में किस तरह से निवेश करना है आपको पूरी पूरा ध्यान रखना है, नहीं तो आपका पैसा डूब भी सकता है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो बुक वैल्यू कंपनी का एक रुपया इक्यानवे पैसा का इस वक्त है। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड का नंबर्स बहुत ही नीचे आ चुका है, लगभग डेढ़ परसेंट से भी कम है। यहाँ पे एटलीस्ट कम से कम एक अच्छा कंपनी पे निवेश करने के लिए तेरह से चौदह परसेंट के आसपास होना चाहिए इसका नंबर्स। और रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे तो रिटर्न ऑन इक्विटी पे नंबर्स यहाँ पे एक परसेंट से भी कम हो चुका है। यहाँ पे ये भी एटलीस्ट कम से कम तेरह परसेंट के आसपास होना चाहिए था यहाँ पे नंबर्स।
फेस वैल्यू देखेंगे कंपनी का एक रुपये का है। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको इसका खास जानकारी दे देता हूँ जो आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ लोग यही मानते हैं और इसको देख के टूट पड़ता है, कंपनी is almost debt free. तो डेट फ्री देख के बिल्कुल लोग नए रिटेल इन्वेस्टर जिनको पता नहीं है वो टूट पड़ता है, तो ये बिल्कुल गलत है। आपको और भी सारी चीज़ें हैं जो ध्यान रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आप देख सकते हो यहाँ पे, जिससे कंपनी के शेयर प्राइस में फ़र्क पड़ता है, शेयर प्राइस में हलचल होना शुरू हो जाता है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ देख सकते हो, promoters holding has decreased over last quarter. तो मार्च के क्वार्टर में कंपनी ने लगभग नौ परसेंट के आसपास अपना प्रोमोटर्स का होल्डिंग घटा दिया है। तो प्रोमोटर्स ही कंपनी छोड़ के अगर कंपनी से एग्जिट हो रहा है तो दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर को कहाँ से प्रॉफिट दिला पाएंगे, रिटेल इन्वेस्टर कहाँ से निवेश करेंगे। ये चीज़ें दोस्तों बहुत फ़र्क पड़ता है, लोग इसी के ऊपर निर्भर करते हैं, खासकर इन्वेस्ट करता है। निवेश करने से पहले लोग ये भी देखते हैं कि एटलीस्ट कम से कम चालीस परसेंट के आसपास प्रोमोटर्स का होल्डिंग है कि नहीं। चालीस परसेंट को तो छोड़िए दोस्तों, यहाँ पे इस कंपनी का निवेश इस वक्त प्रोमोटर्स का होल्डिंग 0.45 परसेंट, मतलब आधा परसेंट से भी कम हो चुका है इस वक्त इस कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग। तो डेफिनेटली दोस्तों इस वक्त इस कंपनी का फंडामेंटल और भी ज़्यादा बिगड़ चुका है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और आप देख सकते हो यहाँ पे इक्विटी पे बीते तीन सालों में इक्विटी पे 0.34 परसेंट का रिटर्न है। तो इक्विटी पे ना के बराबर रिटर्न दिया है बीते तीन सालों के मुकाबले में कंपनी ने। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके हम इस कंपनी का नंबर्स देख लेते हैं। तो यहाँ पे स्टैंड अलोन पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इस कंपनी का, सॉरी, इस, इस कंपनी का जो एक्सपेंस हुआ है मार्च के क्वार्टर में 0.22 करोड़ का कंपनी का एक्सपेंस हुआ है। और सेल कितना हुआ है आप देख सकते हो, यहाँ पे सेल बिल्कुल जीरो, एक रुपये का भी सेल नहीं हुआ कंपनी को। कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में लाइस लॉस खाया है कंपनी ने जितना एक्सपेंस किया था 0.22 करोड़ कंपनी को लॉस हुआ है इस क्वार्टर में, मार्च के क्वार्टर में। और यहाँ पे देख सकते हो ऑपरेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कंपनी 0.09 करोड़ का लॉस पे है। नेट प्रॉफिट में कंपनी को लगभग लॉस हुआ है 0.07 करोड़ का। तो कंपनी डेफिनेटली लॉस हुआ है इस क्वार्टर में, तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है ये सारी चीज़ें, बिल्कुल निवेश करने का सही समय नहीं है इस कंपनी पे इस वक्त। और यहाँ पे ईयर ऑन ईयर अगर देखेंगे इस कंपनी में मार्च 2022 का क्वार्टर अपडेट होने के बाद इस साल में कंपनी का टोटल एक्सपेंस हुआ है 0.50 करोड़ का और कंपनी का सेल एकदम जीरो हो चुका है। इस वक्त कंपनी का कोई भी सेल नहीं है, आपको ध्यान रखना है कंपनी को लॉस हुआ है इस साल में 0.50 करोड़ का। तो ये कंसोलिडेटेड है इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे प्रॉफिट दिखाएगा आपको। यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में यहाँ पे 0.33 करोड़ का कंपनी प्रॉफिट में है इस साल में। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखेंगे तो 0.24 करोड़ का कंपनी लॉस पे, प्रॉफिट में है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें ध्यान रखना है, कंपनी का सेल्स बिल्कुल नहीं है, कंपनी का सेल डाउन होता जा रहा है लगातार दिन ब दिन। ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है, किसी के भी वीडियो देखने पर किसी के भी बहकावे पे नहीं आना है। आपको निवेश करने से पहले अपनी तरफ से कंपनी का जानकारी पूरी तरह से हासिल करना है, कंपनी को रिसर्च करना है, उसके बाद ही निवेश करना है, नहीं तो आपका पैसा दोस्तों गलत जगह पर पड़ सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का जो टोटल लाइबिलिटीज़ था यहाँ पे 25.85 करोड़ का था, यहाँ पे 25.43 करोड़ हो चुका है। तो डेफिनेटली लाइबिलिटीज़ में भी थोड़ा सा घटौती किया है कंपनी ने। तो कंपनी को सेल ही नहीं हुआ तो हो सकता है लाइबिलिटीज़ को भी मतलब बेच के थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर रहा होगा, ठीक है। एसेट भी कंपनी का घट चुका है बीते साल के मुकाबले में, देख सकते हो यहाँ पे 2021 में 25.85 करोड़ का एसेट था, यहाँ पे 2022 में 25.43 करोड़ का एक्सपेंस हो चुका है घटकर। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको इस कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो दिसंबर के क्वार्टर में कंपनी के पास प्रोमोटर्स का होल्डिंग था 9.25 परसेंट का, ठीक है। और यहाँ पे मार्च का क्वार्टर अपडेट हो चुका है और यहाँ पे 0.45% का होल्डिंग हो चुका है। कुल मिला के पूरा का पूरा इस वक्त इस कंपनी में पब्लिक का होल्डिंग है 100%, ठीक है। तो ये कंपनी फिलहाल पब्लिक का पैसे से अपना बिजनेस चला रहा है, तो कंपनी को अगर लॉस हुआ तो पूरी तरह से पब्लिक का पैसा यहाँ पे डूबने वाला है, ठीक है। दोस्तों मैं किसी भी कंपनी को बदनाम करने का या भला बुरा कहने का मेरा कोई इरादा नहीं है, मैं सिर्फ आपको अपनी POINT OF VIEW रख रहा हूँ और कंपनी का जो भी जानकारी है आपके सामने साझा कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस कंपनी पे निवेश करने से पहले इस कंपनी का फंडामेंटल अपने दिमाग में होनी चाहिए, उसके बाद ही निवेश कीजिए। दोस्तों अभी हम चलते हैं इस कंपनी के चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। तो चार्ट पैटर्न के मुताबिक देख सकते हो आज मार्केट चालू है और मैं रनिंग मार्केट में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो इस वक्त ढाई परसेंट के आसपास नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। आप देख सकते हो वीकली चार्ट पैटर्न के मुताबिक दोस्तों लगभग ढाई परसेंट का नेगेटिव रिटर्न, बट कुछ खास ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया है, ना ही नेगेटिव ना ही अपर सर्किट, ठीक है। कंसोलिडेट पे अपना बिजनेस कर रहे हैं, बट अभी जो रिसेंटली जो चार्ट बनाया, चार्ट पैटर्न बनाया है इस हफ्ते में, वो लोअर सर्किट वाला चार्ट पैटर्न जारी है यहाँ पे, ठीक है। मंथली चार्ट पैटर्न के मुताबिक देख सकते हो सोलह परसेंट से भी ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न दे चुका है इस महीने में। तो अगर आप एक महीने का, एक महीने के लिए निवेश करना चाहते हो तो आपको एक महीने का चार्ट पैटर्न देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यही होता है दोस्तों किसी भी कंपनी को ठीक से समझने का तरीका। मैक्स सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न अगर देखना चाहेंगे, अगर आप छः महीने का, छः महीने के लिए कंपनी पे निवेश करना चाहते हैं तो छः महीने का चार्ट पैटर्न आपको देखना बहुत ज़रूरी है। हालांकि साढ़े आठ सौ परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। छः महीना पहले देखेंगे तो पच्चीस पैसे का शेयर था, पच्चीस पैसे का शेयर यहाँ पे कितना बनाया था, हाईएस्ट बनाया था आपका लगभग साढ़े पाँच रुपये पार कर चुका था। बट इस छः महीने में अगर आप देखेंगे कंपनी का छः महीने में इसका शेयर्स का चार्ट पैटर्न लगातार लोअर सर्किट पे है, ठीक है। तो यहाँ पे एंट्री मारने का, फ्रेश निवेश करने का कोई भी मौका नहीं है जब तक चार्ट पैटर्न को एक सुधार नहीं आता है, चार्ट पैटर्न अपर सर्किट की तरफ इशारा नहीं करता है, तब तक आप इस कंपनी पे बिल्कुल निवेश नहीं कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी सही समय नहीं है इस कंपनी को इस वक्त निवेश करने का। यहाँ पे दोस्तों बहुत अच्छा खासा रिटर्न है, इस रिटर्न, रिटर्न को देख के टूट मत पड़ना क्योंकि चार्ट पैटर्न अभी भी लोअर सर्किट पे है, आपका पैसा डूब सकता है, ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। मैक्स वन ईयर का चार्ट पैटर्न देख लेते हैं दोस्तों एक बार इस कंपनी का हम लोग।
तो मैक्स वन ईयर का चार्ट पैटर्न अगर देखेंगे तो यहाँ पे 807 परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है और एक साल पहले इसका share price हुआ करता था छब्बीस पैसा। यहाँ पे कोई मतलब ज़्यादा रिस्की वाला चार्ट पैटर्न नहीं था। हालांकि यहाँ पे आप देखेंगे तो लगातार ही जो ऊपर जाता है तो लगातार ही वो नीचे आता है, बट डेफिनेटली यहाँ पे निवेश निवेशकों को, रिटेल इन्वेस्टर को मौका दिया है एग्जिट होने का, ठीक है। यहाँ पे लगातार नीचे नहीं आया, धीरे धीरे नीचे आ रहा है। ये चीज़ें दोस्तों एक अच्छी बात है इस कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न के लिए। मैं आपको फिर से कहना चाहूँगा, ये कंपनी बहुत ज़्यादा वोलेटाइल हो चुका है, इसका वैल्यूएशन महंगा है, अभी भी इसका share price और सस्ता हो सकता है, इस कंपनी में और भी करेक्शन हो सकता है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। मैक्स फाइव ईयर का चार्ट पैटर्न मैं आपको इस कंपनी का दिखा देता हूँ, जहाँ पे आप देख सकते हो लगभग 900 परसेंट के आसपास शानदार रिटर्न है और बीते पाँच साल से पाँच साल से ये कंपनी पूरा कंसोलिडेटेड जोन पे बिजनेस किया। देख सकते हो 2017 में 24 पैसे का शेयर था, हाईएस्ट बनाया है यहाँ पे चौवालीस पैसा। उसके बाद दोस्तों पूरा कंसोलिडेट, पूरा पाँच साल कंसोलिडेट पे अपना बिजनेस किया। तो आने वाले दिनों में अभी यहाँ पे आप गलत टाइम पे निवेश करेंगे तो हो सकता है नीचे आके फिर से ऐसे कंसोलिडेट पे अपना बिजनेस करें कुछ सालों तक, तो आपका पैसा रिकवर होने के लिए भी इतने साल लग सकता है। तो इस तरह से निवेश कीजिए, स्मार्ट इन्वेस्ट कीजिए ताकि आपका नुकसान ना हो, ठीक है। मैं आपको मैक्स टू मैक्स दिखा देता हूँ। मैक्स टू मैक्स देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो मैक्स टू मैक्स में सिर्फ बाईस परसेंट का रिटर्न है। यहाँ पे शुरुआती तौर पे जब कंपनी लिस्टिंग हुआ था उसके बाद दोस्तों निवेशकों का पैसा कंपनी की तरफ खींचने के लिए यहाँ पे देख सकते हो दो रुपये का शेयर यहाँ पे कितना पच्चीस रुपये बना चुका था, पच्चीस क्रॉस कर चुका था। हालांकि उसके बाद कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न में बहुत ज़्यादा वोलेटाइल रहा, अप डाउन हुआ। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो नीचे आना शुरू हुआ 2014 के बाद, 2014 से लेके अभी तक ये कंपनी उभर नहीं पाया, अभी तक लोअर सर्किट पे ही बिजनेस कर रहा है, ठीक है। तो 2014 से लेके 2022 कितने साल लग गया है यहाँ के जो निवेशक निवेश किया है यहाँ पर, यहाँ के निवेशकों को अभी भी उनका पैसा रिकवर नहीं हुआ है। तो आपके साथ ऐसा ना हो, इसके लिए आप अपनी तरफ से कंपनी के फंडामेंटल को जरूर समझिए, ठीक है। वीडियो वैसे ही लंबा हो गया दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।